चंदीघड की एक युनिवस्टी में कुछ दिन पहले ही एक साथ कई छात्राओं के अश्रील वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर अप्लोड कर दिये गए थी कुछ ऐसा ही मामला मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल से सामने आया है जहां तीन छात्रों पर एक छात्रा का अश्रील वीडियो बनाने का आरोप लगा है भोपाल में ITI कॉलेज के तीन पूर्व छात्रों के खिराव एक महिला छात्रा का कथित रूप से एक वाश्रूम में अश्रील वीडियो शूट करने और उसे ब्लैकमेल करने के आरोप में मामला दर्ज किया गया है इन में से दो आरोपियों को हिरास्त में ले लिया गया है अशोका गार्डन एसेचो ने बताया के आईपीसी की धारा 384 और आईची अधिनियम के 67 के तहट मामला दर्ज किया गया है और आगे की जांच जारी है तीन छात्रों ने मिलकर कॉलेज के वाश्रूम में एक छात्रा का अश्रील वीडियो बना लिया वीडियो बनाने के बाद तीनों ने छात्रा को परिशान करना शुरू कर दिया और उसे पैसों की मांग की जबकि पैसे नहीं देने पर छात्रा का वीडियो वाइरल करने की धमकी भी थी मामला 17 सितंबर विश्व कर्मा जैनती का है इस दिन कॉलेज में एक प्रोग्राम था जिसमें उस छात्रा ने भाग लिया था उसी दिन छात्रा कपड़े बदलने के लिए वाश्रूम में गई थी लेकिन तब ही तीनों ने उसका वीडियो बना लिया इस बात की जानकारी उसे दूसरे छात्रों से मिली अशोका गार्डन पुलिस ने मामला दर्च कर बताया कि ये कारणामा कॉलेज के पूर्व छात्र राहुल यादव खुश्बु ठाकूर और आयान का है तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें किन्नी टाइम्स के साथ वीडियो क लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने